दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Yogesh E-learning यूट्यूब चैनल पर। बात करेंगे यूपी में कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों की एक और भर्ती के बारे में, और इसमें पद आपको काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहे हैं। आठ विद्यालयों से एक साथ ये भर्ती है। अंतिम तिथि 6 जून 2023 रहने वाली है। तो इसी के संबंध में हम डिटेल में चीज़ों को कवर करेंगे। जो भी छात्र चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें सही और सटीक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। ये इसका आधिकारिक नोटिफिकेशन है जो कि कल के समाचार पत्रों में देखने को मिला था हिंदुस्तान के लखनऊ संस्करण में। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें पूर्णकालिक शिक्षिका की, हाँ देखिए एक और जानकारी मैं यहाँ पर मिस कर रहा हूँ। जो भी छात्र जो है KGBV के लिए इंटरेस्टेड हैं, आवेदन कर रहे हैं या फिर आवेदन करने वाले हैं या फिर आवेदन कर चुके हैं, तो वो जो है इस व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए इससे आपको फ़ायदा ये होगा कि आप सभी लोग यहाँ पर जो है एक जगह पर इकट्ठे हो जाएंगे, तो कम से कम ये तो जानकारी यहाँ पर मिल पाएगी कि हाँ किसका किसका यहाँ पर कॉल आना शुरू हुआ, कौन-कौन से ज़िले से, और भी बाकी की चीज़ों के लिए आप इसे जो है ज्वाइन कर लें। लिंक मैं आपको नीचे यहाँ पर दे दूंगा, कमेंट बॉक्स में भी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी। तो इससे आपका काफ़ी यहाँ पर बेनिफिट हो जाएगा। KGBV अवेयरनेस के नाम से ये ग्रुप है और इसका जो है बहुत सारा लाभ है आप सभी के लिए, और मैं भी इसमें समय-समय पर आपको अपडेट करता रहूँगा। देखिए पूर्णकालिक शिक्षिका की अगर हम बात करें तो हिंदी भाषा, संस्कृत, गणित, अंग्रेजी, विज्ञान, सामाजिक विषय, ये आपको यहाँ पर जो है सब्जेक्ट देखने को मिल जाएंगे फुल टाइम टीचर यानी कि पूर्णकालिक शिक्षिका के लिए। और एज लिमिट 25 से 45 वही रखी गई है, 1 अप्रैल से काउंट होगा। और पदों की संख्या की बात करें तो यहाँ पर ठीक ठाक आपको जो पद हैं ये देखने को मिल रहे हैं। सामाजिक विषय के लिए 5 पद देखने को मिल रहे हैं, विज्ञान के लिए 8 पद, अंग्रेजी के लिए 2 पद, गणित के लिए 6, संस्कृत या फिर हिंदी के लिए यहाँ पर 2 पद आपको देखने को मिल जाएंगे। कैटेगरी वाइज भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि किस प्रकार इन पदों को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। मानदेय की बात करें तो यहाँ पर पूर्णकालिक शिक्षिका के लिए 22,000 होता है। देखिए पूर्णकालिक और अंशकालिक में फ़र्क यही होता है कि पूर्णकालिक के लिए आपको यहाँ पर जो है ज़बरदस्ती हटाया नहीं जाता है जब तक कि आप खुद वहाँ पर जो है छोड़कर नहीं आते हैं। मतलब कि एक एक वर्ष का यहाँ पर जो है एक्सटेंशन देखने को मिलता रहता है, जबकि अंशकालिक के लिए तुरंत ही हटा दिया जाता है एक साल के अंदर अंदर। इसके बाद यहाँ पर अंशकालिक के लिए अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको जो है कला, क्राफ्ट, कंप्यूटर, शारीरिक शिक्षा ये विषय देखने को मिल जाएंगे। अगर हम बात करें कंप्यूटर की तो इसमें 4 पद, कला क्राफ्ट की 2 पद, शारीरिक शिक्षा के लिए यहाँ पर 2 पद और जो है कैटेगरी वाइज भी देखने को मिल जाएंगे। अट्ठानवे रुपये इसके लिए मानदेय है। लेखाकार की भी वैकेंसी देखने को मिल जाएगी, 25 से 45 वर्ष इसके लिए भी एज लिमिट है, 4 इसमें पद हैं, 11,000 इसके लिए यहाँ पर सैलरी होती है। चौकीदार पूर्णकालिक और चपरासी, इसके अलावा जो है मुख्य रसोइया पूर्णकालिक, सहायक रसोइया पूर्णकालिक, इस प्रकार के भी इसमें जो पद हैं ये देखने को मिल जाएंगे। और अगर हम यहाँ पर बात करें ओवरऑल पद की तो लगभग ये आपको 50 पदों पर ये भर्ती है। तो अब तक की सबसे बड़ी भर्ती इसे कहा जा सकता है। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी लखनऊ की ओर से ये विज्ञापन निकल कर आया हुआ है। और अब मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ समाचार पत्र भी कि ये किस डेट को कौन से समाचार पत्र में प्रकाशित हुआ है। तो ये हिंदुस्तान में 16 मई 2023 यानी कि कल के समाचार पत्रों में आपको यहाँ पर देखने को मिला है। और अगर हम यहाँ पर कुछ अन्य बिंदुओं के बारे में भी बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि 15 मई 2023 को ये जो है कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी लखनऊ की ओर से आपको देखने को मिल रहा है और 16 जो है मई 2023 के समाचार पत्रों में ये प्रकाशित किया गया है। आठ कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालयों से एक साथ ये भर्ती है और पद की बात किया जाए तो पदों के बारे में मैंने आपको जानकारी दे ही दिया है। छः जून 2023 शाम पाँच बजे तक आप आ, आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। एक देखिए इसमें बड़ा बदलाव भी देखने को मिल रहा है कि स्पीड पोस्ट को यहाँ पर वैलिड नहीं किया जाएगा, सिर्फ आवेदन आपको पंजीकृत डाक के माध्यम से ही करना होगा। इसका विशेष ध्यान रखें क्योंकि यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा साफ तौर पर लिखा गया है कि पंजीकृत डाक के अतिरिक्त किसी अन्य माध्यम से आवेदन पत्रों को स्वीकार नहीं किया जाएगा। और योग्यता की बात की जाए तो देखिए ये कोई नया वीडियो नहीं है, योग्यता के बारे में आप सभी जानते ही हैं, वही योग्यता पुरानी ही है। लगभग दसियों बार मैं आपको इसके बारे में जानकारी दे चुका हूं। और रही बात इसके ऑफिशियल फॉर्म को लेकर के, तो ये मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप हर जगह अपडेट कर दूंगा ऑफिशियल वेबसाइट पर आने से पहले ही, उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है।